जैश्विक्रिश्णा स्वागत है आपका सार्थित्रिश्णा के साथ कैसे हैं आप लो क्या हाल चालें बताते रहा करिए मौसम बदल रहा है और मौसम के साथ त्योहार भी चालू हो गए है दिपावली आने वाली है और दिपावली से पहले कुछ ऐसे उपाए मुझे आपको बताना बहुत जरूरी है जिससे महालक्ष्मी का अशिरवाद आपको सदा सरवदा प्राप्त होता रहे घर में बरकत होना बहुत जरूरी है पैसे सब के पास आते हैं मैं हर बार ये बात बोलती हूँ पर उन पैसों से पैसे बनने चाहिए एक का नोट हमारा हमेशा सो का नोट बनना चाहिए ऐसा करते ही हमारी जिंदगी में हम बहुत सक्सेसफुल हो जाते हैं हम बहुत पैसे वाले हो जाते हैं और साथी साथ में हमारा नाम हमारा रुतबा हमारी पहचान सब बढ़ जाती हैं यह मेटेलिस्टिक डुनिया है जो सिर्फ आपको आकती है पैसों से आप अंदर से कैसे हैं आपकी आत्मा कैसी आपकी पहचान कैसी हैं जस्बात, फिलिंग्स और आप कैसे हैं ये बहुत कम देखा जाता है वो प्रियावरन देखने के बाद ये कहा जाता है कि बस ये इनसान बहुत अच्छा होगा आपके पास पैसा है आप दानपुन्ने कर रहे हैं तो फिर आप बहुत महानादमी हैं लेकिन जिसके पास अपने घर को परिवार को चलाने के लिए पैसा ही नहीं है जो कर्जों को अदा करता रहता है जिसकी तनख्वा आने से पहले उड़ जाती है जिसके उपर जिम्मेदारियों का बोज बहुत जादा है उस इनसान की महानता कैसे देखी जाएगी सोचने वाली बात है सोचिएगा जरूर पैसा किस के पास नहीं रुकता पैसा किस इनसान के पास ठहर नहीं पाता एक बहुत छोटी सी बात लेकिन ध्यान पूर्वक सुनिएगा समझिएगा और इसको एक्सप्रीमेंट करके देखिएगा जो बहुत जल्दी जल्दी पैसा मांगते हैं होता है न हम कई बहुत लेट हो रहा है जल्दी जल्दी से पैसा दे दो अरे मुझे यह समान लारा है लग जल्दी जल्दी पैसे दो, अपन किसी दुकान पर खाड़े होते हैं अपन कहते हैं भी आ जी फटाफट से दो ना खुलाड दो लेट हो रहा है हमको दिहारी लोग मांगते हैं जल्दी जल्दी पैसा भिकारी मांगता है पीछे पड़के पैसा केवल वही लोग मांगते हैं जिनके पास पैसे नहीं होते हैं आप जितने भी अच्छे लोग हैं पैसे वाले लोग हैं उन्हें देखेगा वो थोड़ा सा सबर करते हैं अच्छा जादा पैसा आपके पास देरी से आएगा और जल्दी जाएगा टिक नहीं पाएगा दूसरी बहुत बड़ी चीज पैसे को लेते समय और देते समय एक बात का विशेश ध्यान रखिए हम अकसर ये छोटी-छोटी चीजों को छोड़ देते हैं और बड़े-बड़े उपाय क करने लगते हैं और सोचते हैं कि रातो रात का रोड़ पती बन जाएंगे यही छोटी-छोटी चीजें हात में बर्कर देती हैं यही छोटी-छोटी चीजें कुनली के अंदर महालक्षमी योग का निर्मान करती हैं कभी भी किसी को उल्टे हाथ से पैसे मत दीजिए कभी जी आज आपको धन लक्षमी बढ़ाने के लिए कुछ बहुत विशेश बताती हूं मैंने अभी आपसे क्या कहा था पैसों से पैसे को बढ़ाना सिखाती हूं हाँ आज आपका एक नोट कैसे सौ में बदलता है ये बताती हूं लेकिन उससे पहले आपको कुछ और छोटी छो कारियां दे देती हूं बहुत सारे लोगों की आदत होती है वो अपने कमरे में अपने घर में पैसे को खुला छोड़ देते हैं कहीं भी हम 10-20 के नोट सिक्के यूही रखकर छोड़ देते हैं ये कारिये कभी मत करिये इससे आपके उपर करजे बढ़ने लगते हैं और धन इशा रहेगा महालक्षमी को तीन चीज़े विशेश प्रिये हैं लगू नारियल पीली कौडी और कमल गट्टा चाहे आप ये दो दो ही रखिए लेकिन अपने मंदर में इन्हें लाल कपने में बांध कर जरूर रखिए सिद्ध करते हैं नहीं करते हैं उससे कोई फरक नह रखिए जरूर और नियमित रूप से धूबबती जरूर दिखाईए चलिए आज आपको नोट से नोट बनाना सिखाती हूं नकली नोट बनाना नहीं सिखा रहे हूं भाई अव्याद काम कभी नहीं और वो भी सार्थी परिवार में गलत बात आपको आज एक छोटा सा उपाए बता रहे हूं एक दस का नोट ले लीजे उस नोट की दस जिरॉक्स करा लीजे दस फोटो कॉपी करा लीजे सबको एक साथ में एक के उपर एक चिपका दीजे जो आपका ओरिजनल नोट है उसे आप अपनी अलमारी में तिजोरी में बिल पर हल्दी कुमकुम और भस्म भस्म किसकी होगी गूगल की लोबान की नहीं हो तो आप जो अगरबती या धूप जलाते हैं उसकी भस्म भी चलेगी और साथ में इसमें आप कॉड़ी को कूट कर उसे मिक्स कर लेंगे इससे आप उस नोट के उपर एक स्वास्तिक बनाएंग आप करेंगे शुकरवार के दिन या पूर्णिमा के दिन शाम के वक्त ये काम करेंगे पांच बज़े से लेके साड़े च्छे के बीच में और उसके बाद ये जो आपने दस नोट जिरॉक्स करा हैं न ये उसके नीचे रख देंगे हर शुकरवार को ये जो गड़ी है न जो आपने जिरॉक्स करा के रखी है इसे बाहार निकालिए इसे अच्छी से हल्दी का छीटा दीजिए रोली तीका लगाइए महा लक्षमी को याद करिए और ऐसा बोलिए कि मां ये 10 गुना पैसा 100 गुना हो जाएं ये 10 गुना लक्षमी मेरे घर में 100 गुना हो जाएं करके देखिए बहुत असरदार बहुत जबरदस्त उपाए है आपकी जिंदगी में परिवर्तन जरूर लाएगा अगर कोई मुझसे यह सवाल करेगा कि क्या आपने किया है हाँ मैंने किया है और मुझे क्या असर हुआ है यह वो लोग बहुत अच्छी से देख पाएंगे ज नोट से दस का नोट है उसका मैंने एक त्रिकोण बनाया है इस त्रिकोण को एक लाल कप्डे में आपको रख लेना है सेम यह काम आपको कप करना है शुकरवार के दिन किस टायम करेंगे बारा बज़े से साड़े बारा के बीच में, पांच गौमती चक्र, पांच पीली कौडी, एक काली कौडी, दो लगु नारियल और कुछ गुंजा, लाल या काली गुंजा आप डाल सकते हैं, उसके बाद में महालक्ष्मी को आप स्मरन करेंगे, उनके मंतरों का जाप करेंगे, अगर कर सकते हैं, तो कनक धारा स्त्रोत्र का पार्ट करिया, अच्छी से गांट बान दीजे, पोटली बन जाएगी, उसे धूब बती दिखाईए, और अपने घर के नौर्थ में उसे किसी चीज से दबा कर रख दीजे, आप जिस भी चीज से दबाएंगे, वो चीज अंदर से खोकली होनी चाहिए, दुकेगी नहीं, बिल्कुल भी बरकत कम नहीं होगी, आपके घर में हमेशा सदा सरवदा मा लक्ष्मी का वास रहेगा, मैं ये नहीं कह रही कि हम मा लक्ष्मी को कैद कर लेंगे, मैं सर्फ इतना कह रही हूँ कि ये उपाय करने से हमेशा आपके पास मा लक्ष्मी का आश दरूर करें देखिए दिवाली आने वाली है और अभी से यह मंत्र जाप चालू करिए ताकि जब आप दिवाली पूजन करें तब तक आप उस माला को सिद्ध कर चुके हों और फिर दिवाली पर उसका क्या करना है यह मैं आपको अपने दिवाली एपिसोड में बताऊंगी आज के लिए बस इतना ही, फिर आओंगे कुछ नहीं, कुछ अलग कुछ अद्भूत लेकर तब तक के लिए मुस्कुराते रहेगा, रिष्टों में मजबूती बना के रखेगा, अपने सार्थी के साथ यूँ जुडे रहेगा, प्यार देते रहेगा, प्यार लेते रहेगा जोतिश शास्त्र में PhD मात्रिशिला पिछली 22 वर्षों से जोतिश की सभी परंपराकत विधाओं के साथ साथ अनेक दुरलब गुड़ विधाओं जैसे परचाई एवं लव्स के अध्यन से अपनी सटीक भविश्यवानी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात है अपने उपायों द्वारा लागों लोगों का जीवन सवार्चुकी मात्रिशिला लगातार 2016 से जोतिश विभूशन अवोर्ड प्राप कर रही है साल 2018 में उन्हें उत्राखंड के मुख्य मंत्री त्रिवेंद्र सेंग रावत ने जोतिश विभूशन अवोर्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट अस्ट्रोलजर के अवोर्ड से नवासा जा जुगा है झाल Bringt